हेलो एवरीवन, पीछे हमने हमारी NCERT eighth class honeydew का lesson number 8 a short monsoon diary पढ़ा। अब हम इसी lesson a short monsoon diary के कुछ MCQs देखते हैं वन बाय वन। तो देखिए, पहला हमारा क्वेश्चन है, which diary is most famous diary published as a book. ऐसी वो कौन सी डायरी जो फेमस है, मोस्ट फेमस है, जो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध डायरी है पब्लिश्ड एज ए बुक, जो बुक के रूप में जो है पब्लिश हुई है। The diary of Anne Frank, या diary of Lyons, the diary of Richard, the diary of David. तो इसमें से कौन सा है वो? तो हमारा राइट आंसर है A, the diary of Anne Frank. ये हमारा राइट आंसर है। यानी which, which diary is most famous diary published as a book, तो हमारा ऑप्शन ए सही रहेगा। The right answer, the right option A, the diary of Anne Frank. इसको जो हम क्लिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है कि what is the strange about mist. Mist होती है धुंध। धुंध के बारे में क्या खास बात है उसकी, क्या अनोखी बात है धुंध के बारे में क्या है। अ, मिस्ट ए कहता है कि mist came climbing up the hill, mist comes climbing down the hill, both A and B या नन ऑफ these. बच्चों, धुंध के बारे में अनोखी बात क्या है कि मिस्ट जो है वो धुंध है, वो जो है comes climbing up the hill, comes climbing up the hill, वो पहाड़ी की ऊपर की तरफ चढ़ती जाती है। इसलिए हम ए को प्रेस करेंगे, ए हमारा राइट आंसर रहेगा। Question number three, question number three देखते हैं कि a tree creeper moves rapidly up the trunk of, एक खाली स्थान दे रखा है ट्री, इसमें जो है क्या आएगा। तो इसमें जो है बैनियन है, बरगद है, ओक है, बीटल नट है या केदार है। बीटल नट होता है सुपारी या केदार का है। तो इसमें से जैसे कौन सा हमारा जो है आएगा। ये tree creeper move rapidly up the trunk of the oak, इसमें हमारा बी ऑप्शन सही रहेगा। बी को हम क्लिक करेंगे, ओक हमारा राइट आंसर ओक यानी बी है, बी को हम प्रेस करेंगे।
Question number four, question number four कहता है बच्चों, विच डेट यानी वो कौन सी तारीख है, एंड मंथ और वो महीना है, describe about clean and pure the song of the whistling thrush emerge, ये कौन सा है? दो अगस्त, तीन अगस्त, बारह अगस्त या इकतीस अगस्त। इसमें से वो कौन सा जो डेट और महीना है वो हमें चूज करना है। तो इसमें बच्चों हमारा जो है तीन अगस्त की वो तारीख और महीना है, describe about clean and pure song of the whistling thrush emerge, जिसमें जो है शुद्ध और जो है साफ मौसम के अंदर वो गीत इमर्ज होता है। Question number five, last day of August, अगस्त के आखिरी दिन, the seeds of the cobra are turning, यानी जो कोबरा के फूल हैं वो बदल रहे होते हैं, ग्रीन होते हैं या ब्लू होते हैं या रेड होते हैं या येलो होते हैं, वो किस रंग में होते हैं? अगस्त के आखिरी में वो जो कैसे होते हैं, कोबरा टर्निंग वो कैसे होते हैं, वो हमें जो है इसमें से चूज करना है। हमारा राइट आंसर रेड, यानी वो कोबरा के जो फूल हैं वो रेड टर्निंग हो जाते हैं, कोबरा लिली टर्निंग रेड, वो रेड हो जाते हैं। हमारा राइट आंसर सी है, सी को हम जो है फ्रेश करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है बच्चों, हु टेक शेल्टर, शेल्टर मतलब आश्रय लेना, आश्रय लेना या शरण लेना होता है। इन रूफ, छत में, अटिक्स एंड गोदाउन, इसमें कौन लेता है? छतों में, टारियों में या गोदाउन में आश्रय जो वो कौन लेता है? बर्ड्स पक्षी लेते हैं, डॉग्स कुत्ते, कैट बिल्ली या स्नेक सांप, इसमें से कौन जो है आश्रय लेता है? तो इसमें दोबारा है स्नेक जो है वो सांप है, वो ही आश्रय लेते हैं। इन सब में रूफ, अटिक एंड गोदाउन के अंदर ये सांप जो है ये आश्रय लेते हैं। हमारा डी आंसर सही है। क्वेश्चन नंबर सात कहता है कि ऑन विच मंथ, वो सब कौन सा महीना, describe the mist hold the houses in a dark cars, अगस्त है या अक्टूबर है या जनवरी है या मार्च है, इसमें से वो कौन सा महीना है जिसमें जो है मिस्ट धुंध जो है कवर कर लेती है। तो बच्चों इसमें जो है वो जनवरी हमारा महीना है, सी को हम जो है क्लिक करेंगे, सी हमारा जो है राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर आठ कहता है कि ऑन मार्च ट्वेंटी थ्री यानी तेईस मार्च को which type of monsoon season describe, किस प्रकार के मानसून सीजन का जो है वो वर्णन किया गया है। तेईस मार्च को जो है किस प्रकार के मानसून का वर्णन किया गया है।
स्टार्टिंग रेन का है या winter rain in in the hill है या एंड विंटर है या नन ऑफ द, इसमें से हमारा जो ऐसे कौन सा है। तो बच्चों इसमें एंड ऑफ द विंटर है, ये सर्दी की समाप्ति का संकेत होता है। तेईस मार्च है वो सर्दी की समाप्ति का संकेत है, इसलिए हम जो है इसमें हमारा ऑप्शन नंबर सी को जो हम क्लिक करेंगे, यही हमारा राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है बच्चों, विच हिल स्टेशन यानी कौन सा हिल पहाड़ी वो क्षेत्र है, डज द ऑथर डिस्क्राइब वर्णन करता है in the this diary entry. इस डायरी एंट्री में लेखक है वो कौन से पहाड़ी क्षेत्र का स्थान का वर्णन करता है। ऑप्शन हमारे चार दिए गए हैं, मनाली है, शिमला है, मंसूरी है या बोथ ए एंड बी दोनों है। तो बच्चों इस, इस डायरी एंट्री के अंदर जो है वो हमारा जो है मसूरी क्षेत्र का जो वर्णन किया गया है, जो कि हमारा राइट आंसर है, इसलिए हम इस ऑप्शन सी को जो है हम क्लिक करेंगे, जो हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा कहता है कि when does the monsoon season begin. Monsoon का सीजन जो है वो कब बिगिन होता है, कब उसकी जो है वो शुरुआत होता है, कब वो शुरू होता है, मानसून सीजन कब शुरू होता है। इसमें बताया गया कि चौबीस मई को होता है, चौबीस जून को, चौबीस जुलाई और या चौबीस अगस्त, वो कौन सी तारीख को शुरू होता है। तो बच्चों हमारा राइट आंसर है चौबीस जून। चौबीस जून को हम क्लिक करेंगे, चौबीस जून को एज ए मानसून सीजन जो है वो बिगिन होता है। तो हमारा राइट आंसर चौबीस जून आएगा। चौबीस जून को हम जो क्लिक करेंगे, जो कि हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन कहता है कि why is the author not able to see Bijju. जो लेखक है वो बिज्जू को जो है क्यों नहीं देख पाता है, देख क्यों नहीं पाता है बिज्जू को, क्या कारण है ऐसा। ये कहता है कि बिकॉज ऑफ द मिस्ट, धुंध के कारण हैड कवर्ड द सराउंडिंग, धुंध के कारण जो है सभी जगह जो है उससे जो है ढकी हुई है। बी कहता है बिकॉज ऑफ विंटर सीजन, सर्दी के कारण, बिकॉज ऑफ रेन, बारिश के कारण, because of winter rain in the hill, पहाड़ी क्षेत्र में सर्दियों में बारिश के कारण। तो बच्चों बिज्जू जो है वो क्यों नहीं देख पाता है, मुख्य कारण यही है कि बिज्जू जो है वो नहीं देख पाता because of the mist had cover the surrounding, क्योंकि धुंध ने चारों ओर से जो है कवर कर रखा है। इसलिए हमारा राइट आंसर होगा ए, ए को हम क्लिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हमारा कहता है कि फॉर हाउ मैनी डेज, कितने दिन तक जो है रेन विदाउट स्टॉपिंग, बारिश जो है वो कितने दिन तक बिना रुके होती रही। पहला कहता है चार पाँच दिन तक, छः सात दिन तक या आठ नौ दिन तक या दस दिन तक। और बच्चों इस प्रकार से हमने ये लेसन देखा तो उसमें पता चला कि बारिश वो आठ और नौ दिन तक बिना रुके जो होती रही। क्वेश्चन नंबर इसका ऑप्शन हमारा सी रहेगा, सी को हम क्लिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर आगे थर्टीन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है कि What is meaning of melancholy? Melancholy का जो है क्या अर्थ है? मेलांचोली का अर्थ उदासीन कहते हैं जैसे, तो इसका वेरी बैड है या वेरी सैड है, वेरी हैप्पी है, वेरी इंजॉयफुल है। बैड बुरा होता है, सैड उदास होता है, वेरी हैप्पी बड़ा खुश होता है और वेरी इंजॉयफुल बड़ा जो प्रसन्नतादायक होता है। तो बच्चों मेलांचोली का अर्थ जो है हम जो है इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी सही रहेगा, वेरी सैड होता है, उदासीन होता है। मेलांचोली का जो अर्थ है ये हमारा जो है उदासीन होता है, जो कि राइट आंसर हमारा बी है। बी को हम क्लिक।